चीनी mobile company Vivo से करार टूटने के बाद IPL को नया title sponsor मिल गया है। ये sponsorship fantasy gaming firm Dream 11 को मिला है। IPL 2020 के लिए इस फर्म को 222 crore रुपए चुकाने होंगे। ये करार 18 August से 31 December 2020 तक के लिए ही होगा। Vivo के हटने के बाद title sponsor की इस दौड़ में पहले Patanjali, Tata Sons जैसे नाम शामिल थे, लेकिन Tata Sons ने आखिरी दौर के लिए बोली ही नहीं लगाई। वहीं बोली में दो education technology कंपनियां BYJUs 210 crore रुपए और Unacademy 170 crore रुपए के साथ दूसरे और तीसरे पायदान पर रही। इससे पहले साल 2018 में चीनी mobile company Vivo ने पांच सालों के लिए IPL का कॉन्ट्रैक्ट लिया था। 220 crore का ये कॉन्ट्रैक्ट साल 2023 तक के लिए था, लेकिन देश में चीन कंपनियों के खिलाफ बने माहौल के चलते Vivo का करार IPL 2020 से टूट गया। हालांकि दिलचस्प बात यह है कि Dream 11 में भी चीन की कंपनी का निवेश है। चीन की टेक कंपनी टेंसेंट ने 2018 में Dream 11 में 10 crore डॉलर यानी 720 crore रुपए का निवेश किया था। बीसीसीआई ने Dream 11 में टेंसेंट के निवेश की अनदेखी करने के पीछे दलील दी है कि Dream 11 देसी कंपनी है। इसके फाउंडर हर्ष जैन और भावित सेठ हैं, जहां 400 से ज्यादा कर्मचारी भारतीय हैं। टेंसेंट के पास सिर्फ 10 फीसदी शेयर है। Dream 11 सिर्फ भारतीय यूजर्स के लिए है। बीसीसीआई बोर्ड ने भारतीय कंपनियों को लुभाने के लिए title sponsorship की रकम 90 crore रुपए कम की थी। पहले ये रकम 440 crore रुपए सालाना थी। बोर्ड ने नई बिडिंग के लिए रकम घटाकर 300 crore से 350 crore रुपए सालाना कर दी थी। हालांकि Dream 11 को title sponsorship 222 crore रुपए में ही मिली है। Bureau report, gonews.